दिनेश लाल nirahua जी जो है कि शुटिंग कर रहे हैं गाने की हीरोइन के साथ में। और हेलो दोस्तों नमस्कार। दिनेश लाल nirahua जी की जो फिल्म शुटिंग हो रही थी बाराबंकी में, जिस फिल्म का नाम था पंचायत आंगन, मैं फिल्म के शूटिंग सेट से जो है कि तस्वीरें और कुछ वीडियो लेकर आया हूं। nirahua की जो भोजपुरी फिल्में शूटिंग होती हैं, गानों की शूटिंग किस प्रकार की जाती है, तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में पूरी तरह से बताने वाला हूँ और दिखाने वाला हूँ वीडियो कि किस प्रकार जो है कि गाने की शूटिंग की जाती है। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर हमारे चैनल पर पहली बार हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर दीजिए। दोस्तों दिनेश लाल nirahua जी काफ़ी दिनों से जो है कि बाराबंकी में एक फिल्म की शूटिंग कर रहे थे, जिस फिल्म का नाम था पंचायत से आंगन। जी हाँ दोस्तों, उस फिल्म की शूटिंग जो है कि अभी तो कंप्लीट हो गई है, लेकिन, लेकिन, लेकिन मैं आप लोगों के बीच फिल्म के शूटिंग सेट से कुछ तस्वीरें और गाने की शूटिंग किस प्रकार की जाती है, दिनेश लाल nirahua जी की गाने की शूटिंग किस प्रकार की जाती है, मैं वीडियो लेकर आया हूं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, आ, भोजपुरी फिल्मों की गानों की शूटिंग किस प्रकार की जाती है दिनेश लाल nirahua जी की। ये रेलिंग है, यानी कैमरा का जो रेलिंग रहता है, इस पर कैमरा चलाया जाता है, इसे कैमरा चलाया जाता है। रेलिंग रेल की पटरी जैसा नहीं रहता है, रेल की पटरी जैसा रेलिंग रहता है, तो ऐसे लगाते हैं। इसके बाद जो शूटिंग का जो लोकेशन रहता है, जहाँ पर हीरो हीरोइन वगैरह ये सब सेटअप पूरा लगा रहता है, जैसे ही वो अपने गाने की शूटिंग करते हैं तो रेलिंग ऐसे कैमरा धीरे धीरे घुमाते हैं, जैसे धीरे धीरे घुमाते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं वीडियो में साफ साफ नज़र आ रहा है कि दिनेश लाल nirahua जी जो है कि शूटिंग कर रहे हैं गाने की हीरोइन के साथ में। और दोस्तों जैसा कि आप लोग, जैसा कि ये तस्वीरें आप लोग जो देख रहे हैं, ये आ, nirahua जी जो है कि फिल्म शूटिंग के दौरान जो है कि कैप्चर करवाते हुए नज़र आ रहे हैं, फ़ोटो खिंचवाते हुए नज़र आए हैं, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं। दोस्तों दोस्तों दिनेश लाल nirahua जी की जो फिल्म शूटिंग हो रही थी बाराबंकी में, उस फिल्म की शूटिंग जो है कि कंप्लीट हो गई है। और कंप्लीट करने के बाद अब देखना ये होगा कि दिनेश लाल nirahua जी अब इसके बाद कहाँ पर जाते हैं और कौन सी नई फिल्म की शूटिंग करते हैं। अब बैठे थोड़ी रहेंगे, क्योंकि भाई उनका टारगेट है, वो साल भर में जो है कि दस पंद्रह फिल्म जो है कि वो कर ही देते हैं, दस पंद्रह तो ज़रूर कर देते हैं, वो साल भर में दस उस फिल्म वो ज़रूर पूरा कंप्लीट कर देते हैं। तो इसके बाद जो है कि अब देखना ये होगा कि इसके बाद वो कहाँ पर जाएंगे। जैसे भी कहीं भी जाएंगे, कोई भी फिल्म शूटिंग करेंगे तो मैं आप लोगों के बीच अपडेट देने की सबसे पहले कोशिश करूंगा। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करूंगा कि nirahua जी की कौन सी नई फिल्म शूटिंग फिर से स्टार्ट हो गई है। अभी तो फ़िलहाल जो शूटिंग चल रहा था वो तो कंप्लीट हो गया है, क्योंकि पूरे यूनिट के साथ मैं पिछले वीडियो में मैं आप लोगों को बताया था कि पूरे यूनिट के साथ जो है कि वो तस्वीरें शेयर किए थे अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ज़रिए, उनके जो मेकअप आर्टिस्ट है। तो दोस्तों वैसे अब देखना ये होगा कि दिनेश लाल nirahua जी अब कौन सी नई भोजपुरी फिल्म शूटिंग करने वाले हैं। वैसे तो आप लोगों को जैसे मैं वीडियो दिखाया कि वीडियो में देखिए शूटिंग किस प्रकार गाने की होती है। नदी का किनारा है, नदी का छोर है और वहाँ पर जो है कि गाने की शूटिंग कर रहे हैं, यानी कि पूरे जितना सेटअप लगा हुआ है, जितना भी सेटअप लगा हुआ है, देखिए जितने भी लड़कियां हैं, कम से कम दस बारह पंद्रह लड़कियां तो होंगी ही। ये सब मिल करके जो है कि वो एक लाइन से खड़ी हो जाती हैं और इसके बाद जो है कि रोल कैमरा एक्शन जब बोलते हैं, जिसके बाद अपना एक्टिंग करना शुरू कर देते हैं। अपने एक्टिंग करती हैं। इसके बाद दिनेश लाल nirahua जी का भी दिनेश लाल nirahua जी का भी अलग अलग सीन लिया जाता है। जैसे कि हीरोइन का आप लोग देख सकते हैं, हीरोइन भी उनके साथ में है और दिनेश लाल nirahua जी भी शुटिंग करते हुए नजर आ रहे हैं भोजपुरी फिल्म के शूटिंग सेट पर। जी हाँ दोस्तों, और ये फिल्म जो है कि बहुत ही बड़ी फिल्म है पंचायत आंगन, क्योंकि इस फिल्म की स्टोरी तो मैं आप लोगों को बता ही चुका था। इस फिल्म की स्टोरी जो थी, दिनेश लाल nirahua जी बाहर रहते हैं, यानी कि अमेरिका रहते हैं, यूएस अमेरिका से आते हैं गांव में, और गांव में आकर के लोग जितने भी लोग रहते हैं एक साथ लेकर चलते हैं, उनको बहुत सारी जानकारियाँ देते हैं, विकास के बारे में बताते हैं। ठीक इसी प्रकार जो है कि इस फिल्म की कहानी होने वाली है, क्योंकि जब यह फिल्म भोजपुरी सिनेमा घरों में या जब यह फिल्म सिनेमा घरों में, यूपी बिहार के सिनेमा घरों में जब आ जाएगी, तभी पता चलेगा कि यह फिल्म किस प्रकार बनी है और इस फिल्म में कैसा सीख मिलेगा, यानी कि इस फिल्म में कैसे लोगों को किस नज़रिए से जो है कि सीख मिलने वाला है। जैसे nirahua हिंदुस्तानी फोर में दिनेश लाल nirahua जी एक्टिंग किए थे, गांव से रहते हैं और इसके बाद जो है कि बाहर जाते हैं, बाहर जाते हैं, बाहर जाने के बाद जो है कि वो बहुत ही बड़े आदमी बन जाते हैं। ठीक उसी प्रकार जो है कि इसमें बड़े आदमी पहले से ही रहते हैं, इस फिल्म में बड़े आदमी वो पहले से ही रहते हैं और जो है कि बाहर रहते हैं, बाहर से सीधा गांव में आते हैं और गांव में सबको ले करके चलते हैं। यानी कि बाहर का जो लड़का रहता है, बाहर का जो लड़का रहता है कमाने खाने वाला, वो गांव में जब आता है तो सेम गांव की वेशभूषा में हो जाता है, सेम गांव की वेशभूषा में हो जाता है और गांव की ही तरह जो है कि उसका सोच भी होने लगता है। और आगे बढ़ने का जो तरकीब रहता है, गांव के लोगों को जो आगे लेकर चलने का तो तरकीब रहता है, जो तरकीब रहता है वो दिनेश लाल nirahua जी इस फिल्म में बखूबी निभाने वाले हैं और बहुत ही अच्छी तरह से जो है कि इस फिल्म में नज़र आने वाले हैं। बहुत ही बढ़िया किरदार है दिनेश लाल nirahua जी का। दोस्तों यह फिल्म जब आएगी तो आप लोग ज़रूर देखिएगा और हमारी जानकारी और यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के बीच ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो लेकर आता रहता हूं। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।